नमस्कार, Lok Sabha TV में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रतिबिंब शर्मा और आप देख रहे हैं Insight. और Insight में आज हम बात करेंगे अनुसंधान, विकास और आत्मनिर्भरता की। आईआईटी खड़गपुर के दीक्षांत समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए इकोसिस्टम में नई लीडरशिप की आवश्यकता की बात कही। हमेशा की तरह पीएम ने इनोवेशन पर जोर दिया और कहा कि 21वीं सदी के भारत की स्थिति भी बदल गई है, जरूरतें भी बदल गई हैं और महत्वाकांक्षाएं भी बदल गई हैं। और इस बदले हुए परिदृश्य में लोगों के जीवन में बदलाव लाने के लिए स्टार्टअप शुरू करने होंगे। हमारे साथ प्रोफेसर उन्नत पी पंडित हैं, संकायाध्यक्ष हैं प्रबंधन एवं उद्यमिता संस्थान जेएनयू। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते।
हमारे साथ स्टूडियो में ही मौजूद हैं doctor Abhay Jere, chief innovation officer, शिक्षा मंत्रालय। डॉक्टर अभय जेरे, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
दो खास मेहमान हमारे साथ वर्चुअली भी जुड़े हुए हैं। अजय मुखर्जी हैं, संस्थापक हैं, सीईओ हैं Taraltec सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड के। अंजन मुखर्जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। इसके अलावा अनिरुद्ध जोशी हैं, संस्थापक और सीईओ अत्रे innovations के। अनिरुद्ध जोशी जी, आपका भी स्वागत है। अंजन मुखर्जी जी, आपसे बात नहीं हो पाई है, सबसे पहले हम आपसे ही जानना चाह रहे थे, आज Taraltec सॉल्यूशन की बात है और सॉल्यूशन देने के लिए यहाँ पर जिक्र किया गया था प्रधानमंत्री के द्वारा और उन्होंने ये भी कहा था कि हमें संवेदनशील रहना चाहिए और भविष्य का भारत निर्मित करना चाहिए और कहीं ना कहीं आत्मनिर्भर बनने के लिए छात्रों को और, और आईआईटी जैसी संस्थानों के जो छात्र हैं उनको आगे आना चाहिए। अगर आपकी बात करें तो आपने किस तरीके से Taraltec सॉल्यूशन की शुरुआत की, क्या चुनौतियां आई और क्या कुछ कहना चाहेंगे यंगस्टर्स को?
अ, सर आपने तो बहुत बड़ी बात पूछ ली है, क्योंकि पहले मैं बता दूं कि मैं खुद आईआईटी बॉम्बे में था, पर मैं हमारे टाइम में मैं ड्रॉप आउट हो गया था दो साल बाद।
जी। अच्छा।
तो मैं इसमें अ, बोलने के लिए सक्षम हूँ कि नहीं पता नहीं, पर आज मैं जो कर रहा हूँ वो एकदम ही हाई टेक्नोलॉजी है और उसी को मैंने ग्रास रूट्स प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए एक रिएक्टर बनाया है जो पानी का पानी में कीटाणु मार देती है और इसे सेफ ड्रिंकिंग वाटर बना देती है। तो आप एक तरीके से बोल सकते हैं कि मैं पूरी तरह इस टेक्नोलॉजी में सेल्फ टॉट हूँ। और मैं क्या कहूँ, आप लोग सब बहुत पढ़े लिखे हैं। मैं तो खुद अपने हिसाब से जो चाहिए था मैं पढ़ लिया हूँ और कर दिया हूँ ये।
लेकिन आपने इतना बड़ा काम किया, बड़े आसानी से कह दिया कि मैंने ये किया है, लेकिन आपके सामने क्या कुछ चुनौतियां रही होंगी?
तो मैं सर, चुनौतियाँ तो बहुत बहुत हैं और इनफैक्ट ये जो चुनौतियाँ हैं उसी लिए तो मज़ा आ रहा है कि अगर चुनौतियाँ नहीं होती तो सभी लोग कर लेते नंबर वन, और अगर चुनौतियाँ नहीं होती तो मैं खुद भी नहीं करता, क्योंकि फिर करने में फ़ायदा क्या है। और एक चीज़ देखिए, ये जो लोग जो करते हैं, टिपिकली जो एंटरप्रेन्योर्स लोग करते हैं, वो अपने खुद के पैशन के लिए करते हैं। ये नहीं कि मैं एंटरप्रेन्योर बन जाऊँ और एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं कि मेरे को ये सॉल्व करना है, मैं वही जाके सॉल्व कर दूँ, ऐसे कम ही होता है। नॉर्मली जो होता है वो है, आप काम कर रहे हैं किसी विषय में और आप काम करते करते सडनली कुछ देखते हैं कि अरे ये तो दूसरी जगह भी लग सकती है, और तभी आप दूसरी जगह मुड़ जाते हैं और कुछ नया निकल जाता है। हम लोग तो दूसरी तरफ काम कर रहे थे, मैं तो मेरा ये बैकग्राउंड ही नहीं है, ये मैं जो जिस सब्जेक्ट में काम कर रहा हूँ मैं इसका मेरा बैकग्राउंड ही नहीं है। मैंने कभी जिंदगी में ये सब कभी नहीं पढ़ा था और मुझे लगा कि चलो ये बहुत अच्छी चीज है और you know इसे लोगों का फायदा हो सकता है। और जब हमने ये बोरवेल में पहली बार तो मैं शहर का हूँ, तो मैंने गांव तो कभी देखा भी नहीं था पाँच छह साल पहले। तो मुझे अगर कोई बोलता कि गांव में ये सब होता है तो मैं तो मुझे तो विश्वास ही नहीं होता कि गांव में क्या होता है।
जी।
और मैं जब गांव में देखा कि जो हो रहा है और मैंने देखा कि हम लोग जिस पे काम कर रहे हैं वो तो सब ठीक है, पर अगर सच्ची कुछ करना है तो जिनके पास कुछ भी नहीं है और उनका कोई सहारा भी नहीं है, उनको उनके लिए अगर मैं कुछ कर सकूं तो बहुत ही अच्छा होगा। और उसी दिशा में मैं काम करने लगा ये पानी के इसमें। और हमारा जो टेक्नोलॉजी था वो एकदम ही हाई टेक्नोलॉजी है। वो हम लोग एक्चुअली जो जिस पे काम कर रहे थे वो एकदम एफ्लुएंट ट्रीटमेंट और you know एकदम हाई केमिकल रिएक्शंस और ये वो सब वो सब में काम कर रहे थे। और मैंने जब देखा कि इसमें भी लग सकता है ये, तो मैं इसमें जुड़ गया। और एक्चुअली खुद पढ़ के सभी हो सकता है ये, तो हम लोग ज़्यादा तो आ, क्या बोलते हैं, सभी कुछ लिखा हुआ है कहीं ना कहीं, और इसको अगर ठीक तरीके से जोड़ सकते हैं तो वही वही बड़ी बात है बस।
जी अंजन मुखर्जी जी, ये आ, कई बार आ, योजना परियोजनाएं आ, पेपर पर बन जाती हैं, पेपर पर आ, बहुत आसान भी लगती हैं, बहुत जो है सुलभ भी नजर आती हैं, लेकिन जब कोई काम शुरू करता है, जैसा आपने शुरू किया, आपके सामने आप आ, ने जो क्योंकि प्रैक्टिकली आपने चीज़ों को फेस किया होगा, तो आपको क्या लगता है कि जो संकल्प प्रधानमंत्री ने लिया है उस संकल्प को अगर भारत को पूरा करना है तो कौन से जो मुख्य बिंदु हैं आपको लगता है जिन पर अभी भी काम करना चाहिए?
सर, एक बात तो है कि जो दिशा में हम लोग जा रहे हैं वो एकदम ही सही दिशा दिशा है और इस दिशा में ही चलना चाहिए। और एकदम सिस्टमिक चेंज ओवरनाइट तो आने वाला है नहीं ये, तो हमको धैर्य रखना पड़ेगा कि चलो ये एटलीस्ट डायरेक्शन तो ठीक है। इसके आगे हम लोग एक चीज मैंने देखा हूँ कि देखिए सिस्टम जो है वो कभी आपको पूरी तरह सपोर्ट नहीं कर सकता है। आपको खुद एक आपको खुद आपका दिशा बनाना पड़ेगा।
प्रयास करने पड़ेंगे। जी जी।
और और इससे इससे ज्यादा और एक चीज है मैंने देखा हूँ, बार बार देखा हूँ कि ऐसे लोग मौजूद हैं सिस्टम में जो आपको हेल्प करना चाहते हैं, सिस्टम हो या ना हो। तो ये एक बहुत बड़ी बड़ी चीज है और ये सब जगह अच्छे लोग सब जगह भरे पड़े हैं। उनके पास अगर आप पहुंच गया है तो आप सिस्टम हो या ना हो, आप आगे बढ़ ही जाएंगे कैसे ना कैसे।
जी।